वीडियो में हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं national aluminium स्टॉक के बारे में। देखेंगे national aluminium हम लोग को फ्यूचर में कहाँ तक टारगेट दिखा सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे और रेजिस्टेंस कहाँ पे। स्टॉक ने फ्राइडे के दिन हम लोग को क्लोजिंग दिखाया एक सौ इकतीस रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड और ऑलमोस्ट स्टॉक ने गिरावट दिखा रहा था एक सौ चालीस रुपये के पास से। तो क्या स्टॉक में और गिरावट देखने मिल सकता है, बात करते हैं। स्टॉक अगर प्रीवियस ट्रेंड की बात की जाए तो स्टॉक में एक पैटर्न आप नोटिस करेंगे, स्टॉक पहले ऑलमोस्ट साइडवेज था जो कि तीन चार महीना स्टॉक साइडवेज हमको ट्रेड करते दिखता था। फिर स्टॉक में एक ब्रेकआउट देखने मिला, फिर स्टॉक थोड़ा साइडवेज हुआ, फिर ब्रेकआउट मिला, फिर स्टॉक में थोड़ा करेक्शन आया, फिर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट में, फिर अभी देखें तो स्टॉक फिर से करेक्ट होते हुए हमको दिख रहा। तो अगर एक बार स्टॉक फिर से यहाँ से एक सौ चालीस रुपये के ऊपर ब्रेकआउट दिखाएगा तो स्टॉक में हायर हाई टाइप का पैटर्न हम लोग को बनते हुए दिख सकता है, जो कि ऊपर की तरफ कंटिन्यू हो सकता है। तो शॉर्ट टाइम के हिसाब से स्टॉक का टारगेट होगा, अगर एक बार स्टॉक एक सौ चालीस रुपये के ऊपर निकलेगा टारगेट हो जाएगा जो कि हम लोग का अराउंड वन सिक्सटी से लेके दो सौ रुपये तक का टारगेट इजीली देखने मिल सकता है। और इवन लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक हम लोग को टू फिफ्टी रुपीज़ तक का भी टारगेट दिखा सकता है। तो किसी ने इन्वेस्ट कर रखा है स्टॉक में तो नीचे की तरफ स्टॉक में एक सपोर्ट है जो कि एक सौ बीस रुपये का लेवल है, क्योंकि जब तक स्टॉक एक सौ बीस रुपये के ऊपर सस्टेन कर रहा है स्टॉक में कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर थोड़ा सा गिरावट भी देखने मिले हम लोग को जो कि एक सौ पच्चीस रुपये के पास, तो आप लोग और क्वान्टिटी ऐड कर सकते हैं national aluminium में, लेकिन स्टॉप लॉस होगा जो कि एक सौ बीस रुपये के अराउंड होगा। क्योंकि अगर एक बार national aluminium एक सौ बीस रुपये के नीचे कोई क्लोजिंग दिखा देता है तो स्टॉक में हम लोग को ऑलमोस्ट एक सौ दस से लेके सौ रुपये तक का भी लेवल नीचे की तरफ देखने मिल सकता है। तो कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है तो गिरावट पे करे या फिर एक सौ चालीस रुपये का ब्रेकआउट का वेट करे फॉर the target of one sixty से लेकर टू हंड्रेड रुपीज़ तक का national aluminium है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।